जी, अब रिलैक्स हो जाओ, ठीक है। न्यूमेरिकल की घड़ी जा चुकी है, अब हमें आर्टिकल करने हैं, राइट। और अब हम पहला आर्टिकल शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है इलेक्ट्रिक फील्ड। अब हमारा नया टॉपिक शुरू हो चुका है और देखना जिसने पहले टॉपिक अच्छे किए हैं उनको इनका सौ परसेंट एडवांटेज मिलने वाला है। टॉपिक का नाम है इलेक्ट्रिक फील्ड। मैं आपसे ही पूछता हूँ भाई, इलेक्ट्रिक फील्ड होता क्या है? एक्चुअल में फील्ड पकड़ लो आप, सिर्फ इलेक्ट्रिक को छोड़ दो। What are the field? Field किसको कहते हैं? जैसे कहीं कहते हैं ना मेरा फील्ड का काम है। फील्ड का मतलब होता है एक दायरा, एक एरिया, ठीक है। जैसे आपकी गली का जो डोगी है वो आपकी गली के एरिया से अच्छी तरह से जो है परिचित है, तो उसका फील्ड उस गली तक ही है। जैसे हमारा सीएम है तो वो हरियाणा हरियाणा के अंदर अपनी जो है वो दहशत जमा सकता है, बाहर नहीं चलेगा। उसका रीज़न क्या है? क्योंकि उसका फील्ड जो है वो यहाँ तक है। अब कई बार आपने देखा होगा कि लोग बड़ी बड़ी छोड़ते हैं कि यार मैं तो सीएम के साथ चाय पीता हूँ, हर रोज़ वॉक पे जाता हूँ, अपना घर का बंदा है, ये है वो है। तो आप उन बंदों को ना मतलब थोड़ा सा देखा करो आजमा के कि भाई वो किस तरह के हैं। तो वो कहते हैं कि मेरी बड़ी चलती है, मैं कुछ भी कर दूँ। तो उनके लिए आप क्या करो कि छोटा सा काम दे दिया करो उनको। वो देखते हैं जिनको आदत होती है ना फेंकने की, उनके लिए क्या है, छोटा सा काम दे दो। उनके बोल दो भैया आपको कुछ नहीं करना यार, आपकी इतनी चलती है ना, अब मेरा भाई है एक पड़ोस में, उसको चपड़ासी लगवा दे, ठीक है। चपड़ासी यानी कि आठवीं पास है वो, और उसको चपड़ासी लगवाना है। अगर हाँ मैं कर दूंगा वो काम, वो बड़े आराम से कह सकता है कि हाँ मैं कर दूंगा। लेकिन जब आप उसको वो काम दोगे तो उससे नहीं होने वाला, इसका मतलब उसका वहाँ तक फील्ड ही नहीं है। अगर उससे हो गया तो उसका फील्ड है और उससे भी ज़्यादा, अगर नहीं हुआ तो उसका मतलब वहाँ का उसका फील्ड ही नहीं है। फील्ड का मतलब होता है जब आपकी तरक्की से कोई जले, आपने कोई तरक्की की प्रोग्रेस की और कोई जल रहा है, तो इसका मतलब क्या है कि वो आपके फील्ड में है, राइट। आपके ऊपर उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, लेकिन आपका उसके ऊपर पूरा पूरा इफेक्ट पड़ रहा है, इसको कहते हैं फील्ड। तो ऐसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड होता है। इलेक्ट्रिक फील्ड जो है किसी भी पॉइंट चार्ज से बनता है, राइट। अब मैं आपसे पूछूंगा कि पॉइंट चार्ज क्या होता है। पॉइंट चार्ज वो होता है जिससे सारी की सारी जो है आउटपुट आ रही है, यानी कि जिससे हम आउटपुट ले रहे हैं। जैसे सन जो है वो एक तरह का पॉइंट चार्ज है। उस पॉइंट चार्ज की रेंज जहां तक भी है वो उस पॉइंट चार्ज का फील्ड कहलाता है। जो भी उसका रेंज है, जो लिमिट है, उसको हम क्या कहते हैं, उसका फील्ड कहते हैं। और यही डेफिनेशन होता है इलेक्ट्रिक फील्ड का। A space or a region around a charge particle या charge body where its influence get experienced by any other charge, right? It's a influence by any charge particle या any charge body, right? ये क्या है, एक चार्ज बॉडी का इन्फ्लुएंस है विच गेट डिटरमिन या which get checked by the other charge, उसको कहते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। हाँ ध्यान रहे, जो ये चार्ज है ये किसी सोर्स से बना है और जो इसको चेक करेगा, जो बताएगा कि हाँ भाई यहाँ तक जो है इसका फील्ड है, इसकी चलती है, वो हमेशा टेस्टर ही होगा। क्या नाम होगा उसका? टेस्टर। और टेस्टर को किससे लिखा जाता है? क्यू नोट से लिखा जाता है। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि क्यू नोट कभी भी इस पॉइंट चार्ज को या सोर्स चार्ज को अफेक्ट नहीं करेगा, ये हमेशा इससे अफेक्ट होगा।
ये कभी भी इस पर वापस फोर्स नहीं लगाएगा। ये नहीं कि आप इजी भाषा में क्या कह सकते हो, प्लस से ही सारी चीज़ें निकलती हैं और माइनस में जाके एंटर कर जाती हैं, ये हम थोड़ी देर में पढ़ेंगे, राइट। तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है? It's a space और a region around a charge body where its influence get experienced by another charge body is called electric field. And electric field is a vector quantity, ये एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, राइट। इसका जो फॉर्मूला है that is the force experienced by any test charge. देखो डेफिनेशन क्या बोल रहा हूँ, it's a force experienced by any test charge in certain limit. और जो चार्ज होगा, ये वाला जो चार्ज होगा, इसकी वैल्यू जो है वो लगभग जीरो होगी या ना के बराबर होगी। I mean to से ये कभी इसको अफेक्ट नहीं करेगा, तो ये पता ही, ये बता ही नहीं पाएगा कि मैं आपको चेक कर रहा हूँ। Are you getting my point? Simple सी बात है, जैसे छोटा बच्चा जो है आपकी सुनता रहता है और आप उसकी नहीं सुनते, सेम यहाँ पर भी यही सीन है। सिंपल सा है, जब किसी भी फोर्स को एक्सपीरियंस किया जाए, जो फोर्स किसने बनाया है, प्लस के चार्ज ने बनाया है, किसके द्वारा, किसी टेस्टर के द्वारा, उसको कहते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। ठीक है, a space or a region around a charge body where its influence is experienced by another charge body. Hope so आपको पता लग गया हो। अब अगर आप इसका डीएफ निकालना चाहो तो निकाल सकते हो, राइट। एफ का क्या होता है, M L T minus two something होता है भाई, याद है कुछ? फोर्स का डिवाइड बाय क्या है, चार्ज, चार्ज का फॉर्मूला क्या होता है, A T, Q is equal to I T होता है। तो इसको सॉर्ट आउट कर लेना, ये आपका जो है इलेक्ट्रिक फील्ड कहलाएगा। तो होप सो आपको पता लग गया हो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है। इसी इलेक्ट्रिक फील्ड को हम electric field intensity भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Electric field intensity. अब देखो फर्क क्या है, जब इसने इसको एब्जॉर्ब किया या इसने इसको इन्फ्लुएंस को जो है फील किया तब तो कहलाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड, लेकिन किस रेंज में किया, कितनी वैल्यू पे किया, कितने अमाउंट पे किया, तो कहलाएगा electric field intensity. Intensity is nothing, it's a very simply you can say sharpness. किसी चार्ज का इन्फ्लुएंस कितना तेज है, कितना कम है। जैसे बल्ब की लाइट ज़्यादा है तो इंटेंसिटी ज़्यादा है, कम है I mean to say light dim चल रहा है वो, तो इसका मतलब इंटेंसिटी कम है। तो सिंपल सी बात है, ये इसका electric field intensity का फॉर्मूला रहेगा। अब इसके आर्टिकल शुरू हो जाते हैं। इसके आर्टिकल के लिए मैं आपको हिंट दे देता हूँ कैसे शुरू होते हैं। जैसे हमने कूलम के आर्टिकल किए थे, Coulomb law for a two point charges, for a multiple point charges and so on, ऐसे electric field intensity for a point charge, electric field intensity for a many charge and so on. आपको सिंपली करना क्या होगा, सबसे पहले फोर्स निकालना, यानी कि कूलम फोर्स निकालना है जो आपने पहले शुरू किया था और पहले सीखा है। फिर उसके बाद उस फोर्स के डिवाइड में क्यू नोट करना है और हर बार आपके ई आते रहेंगे। आपको ई वन निकालना है तो एफ वन आ जाएगा, ई टू निकालना है तो एफ टू आ जाएगा, ई थ्री निकालना है तो एफ थ्री आ जाएगा, ऐसे ही चलता रहेगा और हर बार क्यू नोट जो है वो जाता रहेगा, क्योंकि क्यू नोट कभी भी सोर्स चार्ज को अफेक्ट नहीं करता। तो होप्स आपको पता लग गया हो कि हम किस चीज़ पे डिस्कस करेंगे अभी। तो टॉपिक का नाम यहाँ से शुरू हो जाता है। टॉपिक है electric field intensity, यहीं बना देता हूँ भाई।
ठीक है, टॉपिक का नाम है electric field intensity at a point due to a point charge, right. Point charge के कारण किसी भी पॉइंट पर आपको किसी ऑब्जेक्ट की electric field intensity निकाल, निकालनी है। अब हमें नहीं पता ना वो पॉइंट क्या है, कि वो बंदा जो कह रहा है कि मैं जॉब लगवा दूंगा, मेरी इतनी चलती है, हमें क्या पता वो पॉइंट कहाँ है, लेकिन हम उस पॉइंट को निकाल सकते हैं। अब इसके लिए क्या है, मैं सबसे पहले एक सोर्स चार्ज मान लेता हूँ। ये रहा आपका सोर्स चार्ज जिसका नाम है प्लस का क्यू, राइट। और ये किसी भी पर्टिकुलर पोजीशन ओ पे रखा हुआ है, ओ is any origin. भाई ध्यान से सुनना प्लीज़, इससे ज़्यादा स्लो नहीं चल सकता मैं। और मेरी रिक्वेस्ट आपसे, दिमाग को खोल के रखना, जो पिछले न्यूमेरिकल गए कोई बात नहीं, उनको बाद में भी कर लेना आप, लेकिन टॉपिक समझना बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक। वीडियो दोबारा देख लेना अगर ना समझ आए न्यूमेरिकल, क्या दिक्कत है उसमें। अब यहाँ से क्या किया हमने, एक पी पॉइंट मान लिया, ये रहा पी पॉइंट, जहां पर क्या रखा होगा, क्यू या क्यू नोट। किसको चेक करना है इसका influence, plus Q source charge है, पॉइंट चार्ज है, किसको, टेस्टर को, तो इसका नाम क्या होगा, क्यू नोट होगा। और यहाँ से यहाँ की जो दूरी है वो कितनी होनी चाहिए आपके अकॉर्डिंग, जो अब तक हम मानते आए हैं, that are the R, R is at keeping distance between both. और हमने क्या किया, इसका फोर्स निकालने के लिए एक एरो दिखा दिया, that is the F. अब देखो ये हमारा पहला एफ है। अब आपके माइंड में ये आया होगा कि सर हमने पिछले आर्टिकल में तो दो एफ दिखाए थे कि यहाँ पर भी एक एफ आना चाहिए, क्यों भाई, कौन कौन दिमाग लगा रहा है कि यहाँ पर एफ आना चाहिए? बात तो सही है, जब इसने इसको फोर्स किया तो यहाँ पर आया तो यहाँ पर भी तो आना चाहिए, लेकिन ये फोर्स नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? Because ये x is equal to Y है but y is not equal to x, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये इस पे फोर्स लगा सकता है, ये इस पे फोर्स नहीं लगा सकता, क्योंकि ये टेस्टर है और टेस्टर का मास बहुत कम होता है, यूनिटी मानते हैं, जो कभी भी पूरे के पूरे इक्विलिब्रियम सिस्टम को अफेक्ट नहीं करता। कौन नहीं करता? टेस्टर नहीं करता, लेकिन सोर्स अफेक्ट कर सकता है। अगर किसी शादी ब्याह के अंदर आपने देखो कोई आउटसाइडर एक या दो बंदे आके खाना खा ले तो उससे क्या हमारा खाना ख़त्म हो जाएगा? नहीं होगा ना, क्योंकि मेन सोर्स है, सोर्स को हम खिला ही रहे हैं, तो वो तो टेस्टर हैं, वो तो चेक करने के लिए आए हैं, वो तो टेस्ट देखने के लिए आए हैं, तो उनसे आपके हब पे, आपके वेयर हाउस पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो सबसे पहले हमें निकालना है फोर्स। तो एफ कौन सा है ये? अब ये तो नहीं लिख सकते force on Q naught due to Q one, क्योंकि यहाँ पर एक ही की बात हो रही है, ठीक है, एक ही बात हो रही है ना, तो ये है क्यू नोट। अब ये हमें लिखने की जरूरत ही नहीं, अगर मल्टीपल होते तो लिखते। तो क्या बनेगा यहाँ पर, F force is equal to one by four pi epsilon naught, पहला चार्ज क्यू, पहला चार्ज क्या है क्यू, दूसरा charge Q naught divide by R square, ठीक है। अब ये किस नेचर का होगा, अट्रैक्टिव या रिपल्सिव, मैं ध्यान से बता देता हूँ भाई आपको, ध्यान से सुनना। ये जो होता है क्यू नोट टेस्टर भी, ये भी प्लस का होता है हमेशा, ये माइनस का हो ही नहीं सकता, क्योंकि प्लस प्लस रिपेल करेंगे तभी तो इन्फ्लुएंस पता चलेगा।
Are you getting my point? ठीक है, अगर हम उनको बाहर फेंकेंगे तभी तो आउटसाइडर कहलाएँगे वो जो शादी के अंदर आए हैं। अगर हम उनको बाहर ही नहीं फेंक रहे तो इनसाइडर हैं वो, तो हमें उनसे तो कुछ टेस्ट ही नहीं करना, वो तो मेन है। तो ये है हमारा प्लस का। अब ये हो गया हमारा पहला। अब हमें क्या करना है, इसका वेक्टर नोटेशन अगर बनाना है, ये स्केलर था सॉरी, वेक्टर बनाना है तो F vector is equal to one by four pi epsilon naught, ठीक है, पहला चार्ज क्यू, दूसरा charge Q naught upon R square into कोई आर वेक्टर दिखा दो, यूनिट वेक्टर जो यहाँ से चल के जो है आगे फोर्स लगाएगा, ठीक है, अगर आप दिखाना चाहो तो। अब हमें निकालना है ई, तो ई का फॉर्मूला क्या होगा भाई, simple force upon experience charge, किसने किया, टेस्टर ने, तो simple one by four pi epsilon naught, पहला चार्ज क्यू, दूसरा charge Q naught upon R square, ये पूरी वैल्यू एफ की है, ये लो डिवाइड बाई क्यू नोट, तो क्यू नोट से क्यू नोट कट जाएगा, और जो ई का रिजल्ट आ रहा है वो किसके बराबर आ रहा है, one by four pi epsilon naught Q upon R square. Vector form बनाना है तो आर वेक्टर इसके साथ लगा दो, राइट। तो ये हमारा रिजल्ट रहेगा electric field intensity का। इजी है बहुत, कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है इसके अंदर, सिर्फ आपको इतना ही करना था और पता लग चुका है आपको कि कैसे इसको सॉर्ट आउट करना है। तो अब एक वीडियो और देखते हैं इस टॉपिक की, एक टॉपिक मैं आपके लिए छोड़ूँगा, वो आपको खुद घर से करना है।